आप सभी को एक बार फिर से नमश्कर मैं डॉक्टर देवेश स्कूल आफ मैनेजमेंट स्टडीस से अभी तक हम लोग प्रिंसिपल्स आफ मैनेजमेंट के बारे में बहुत सारी बाते कर रहे हैं हमने ब्लॉक वन में यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री और आज यूनिट फोर पे बाते करने के लिए मैं आपके सामने हूँ और अभी तक बहुत अच्छे ढंग से आपने कॉनसेट आफ मैनेजमेंट को पिछली यूनिट में समझा हूँ जैसा कि मैं हमेशाल से आपको बताता है हूँ कि मैं दोनों ही भाषा में आप से बात करूँगा जिससे कि आप सभी को ये कॉनसेट बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाए यूनिट नमबर तीन इसी ब्लॉक की जिसमें हमने विभिन विद्वानों के विचारों को या यू कहें कि कंटिबुशन आफ वेरियस एक्सपर्ट्स और मैनेजमेंट तेलर, फियोल मैक्स वेबर और गिलबर्थ एल्टेन मैयो चेस्टर बर्नार्ड हर्जबर्ड लिकर्ट और मैक ग्रिगर इन थिरूस को समझने के बाद पढ़ने के बाद आपको निश्य तोर पे समझ में आया होगा कि मैनेजमेंट किस प्रकार से अपनी विकास यात्रा को पूरा करता है और इनके द्वरा दिये गए सिधान्त थियोरी आज भी कितने प्रासंगिक हैं, कितने यूस्फुल हैं अगर हम थोड़ सा और बढ़ें आगे और मॉडन मैनेजमेंट के बाद करें तो मॉडन मैनेजमेंट में भी कुछ एप्रोचेज बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिनके आधार पर हमारे प्रबंधक, हमारे इंडस्ट्रीज आगे काम करते हैं इन विद्वानों की जो थियोरी हैं, इनके जो सिधान्त हैं ये अपनी जगे सत्य हैं यूसफुल हैं इनका प्रयोग करते हैं अच्छे परिणाम भी मिलते हैं लेकिन अगर इन से धान्त इन थियोरियों के साथ हम मॉडन मैनेजमेंट एप्रोचेज को भी क्लब कर देते हैं तो परिणाम हमारे और साइंटिफिक मातरात्मक मेजरिबल और कम समय में हमें प्राप्थ होते हैं तो ये ब्लॉक वन की जो फोर्थ उनिट आज हम लोग करने जा रहे हैं जिसमें हम आप से कुछ बातें करेंगे इसमें फोकस है मॉडन मैनेजमेंट एप्रोचेज के क्या है ये एप्रोच क्यों हमें पढ़नी चाहिए क्या इसके फाइदे है बैनिफिट्स क्या है इस बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं अगर नट्शल में बात करें तो ये पाँच एप्रोचेज हैं इस आज फाइफ एप्रोचेज अफ्रोचेज अफ मॉडन एब सादार वे लोग जAR डात वोगिट को स्रीस आजए आजए कि दिए एपूटर क? और एब सेर्श आजेठग मॉडनली को दिएग मॉडनली मॉडनली को ओप्रोच इसाज ये आपर सक्तिनोंली को थाएफ하는 एफ ये अभर ये छिएमर्ड को वेग ये को The McKenzie 7S approach is very very useful in all the environment of the business, even in the daily life, in the family life as well as office and business life. So friends, be ready. Now we are going to start one by one the important approaches of modern management. Modern management techniques are sophisticated and scientific way of explaining complex day-to-day management problems. Modern management techniques are comparatively systematic and highly constructive. It is not an instantaneous or overnight development. It is rather a composite representation of various contributors from science discipline over three decades. As I have discussed earlier, in last unit we have studied valuable contribution in the field of management. Now today we are going to conclude this block with this important unit in which we will focus on knowledge of management science to the last approach, McKenzie 7S approach. Now take up 1. Management Science. Pravandh Vijayan. The Management Science approach has made a significant impact on the practice of management. The methods and techniques developed under it are being increasing use for managerial decision making. This approach has contributed a lot in developing orderly thinking in management leading to more exactness. The management science approach has given effective tools to solve problems of planning and control. If you remember, if you remember, if you remember, Unit 1 was mentioned that management is used for management or science is also a new idea. The management of management is also a new idea. मेनेजमेंट साइन्स भी है और मेनेजमेंट आर्ट भी है आर्ट कितने कलात्मक तरीकों से जब हम प्रबंध को उपरोर में लाते हैं और साइंस इसलिए कि इन जब हम उद्देशों को मात्रात्मक डहंग love quantitative भंग से measure करना चाहते हैं या परिणामों को प्रद्शिक करना होता था quantitative terms में तब हमें science का उपयोग करना पड़ता है जैसा कि हम आप से बता रहे हुथे कि कि जब quantitative terms में management में कोई बाते की जाते तो वहां हमें science की अवश्यक्ता पड़ती है वहां हमें फॉर्मूलों की मैथेड्स की एक सेट प्रॉसेस की आवशक्ता परता है और जब भी इन तीन चीजों का हम उपोक करते हैं तो वहां पे हमें साइंस दिखाई परता है और ये साइंस रातो रात नहीं आया जैसे कि मैंने भी आपको कुछ लाइनों में बताया ये रातो रात इवाल्व नहीं हुआ इसमें कई दशक लगे इन सूत्रों को, इन प्रॉसेस को, इन फॉर्मिलोस को दिराइफ करने पिछले उनिट में और मॉडर्न अप्रोच में ये इन साइंस जो आज हम लाइन बाइन आप से बिसक्स करने की कोशिश कर रहे है So learners, the management science approach was evolved after the second world war. It evolves the application of sophisticated quantitative mathematical techniques for solving manager problems. Several mathematicians, engineers and economists made significant contributions towards this approach. In recent years, the scientific method or attitude has been increasingly adopted by good managers towards performance of their job of managing and achieving the predefined objectives. They have developed inquiring minds which first attempt to identify the problem from hypothesis or tentative solutions. Then investigate in terms of current knowledge and even control experiments. Classify data, so obtain and develop it into alternative codes from which ultimately the appropriate solution is sought. I have already told you before I have said that when you have to solve some problems, a specific practice is required to be applied to a practice of science. A practice of the practice of today's competitive view, if you don't perform science, then you will not get a realistic approach to it. नहीं मिलेंगे। और इस प्रक्रिया में क्या होता है? सब से पहले आपके पास एक समस्या होती है, प्राबल्म होती है। उस प्राबलम के कुछ solutions आप दिमाख में रखते हैं। ये हो सकता है, ये नहीं तो ऐसा हो सकता है। उसके बाद आप डेटा इखटा करते हैं जहां पर या तो वो प्रॉब्लम आ रही है या जहां आपको जिस छेत्र में जाके काम करना है जिन लोगों के उपर काम करना है। अब उसमें मठेमेटिशेंस द्वारा जो फॉर्मूले बताए गया है उनका प्रयोग करते हैं। और जो प्रॉर्टनीटिवस हमारे मन में होते हैं जो हमने डिफाइन किये होते हैं। or some satsi best suited alternatives, based on these calculation formulas we try to capture that so that we get good results ultimate results over our computators This approach is known by several names such as decision theory mathematical theory or approach quantitative approach operational research that is OR approach The use of management science has the following merits Because it's very important आप सब को ये समझना चाहिए कि इसका use हो क्यों रहा है क्यों किया जाए Art तक management as a science, management as a art Art तक तो बहुत अच्छी बातें, बहुत सारे सिध्धान थे जो समझ में आ रहे थे लेकिन उच सिध्धानतों को रियल वर्ड में जब हम प्रेक्टिस के लिए उतारते हैं तो हमें साइंस का साहरा लिगना पड़ता है एक scientific approach भी चाहिए management को तो उसके फाइदे क्या हों उसका पहला फाइदा It uses rational and systematic methods to solve management problems I think it's clear to you It treats management as a field of scientific study Number 3, it helps developing and inquiring mind जो सदेव आपको क्या, क्यो, कहा, कैसे सोचने के लिए प्रेडित करता रहता है Number 4, it develops managerial skills of job design Number 5, it helps in improving production efficiency Besides our merits of management science Let's categorically try to understand various advantages For various segments like employer, workers and the society related with organizational business क्या फाइदा हो रहा है एक नौकरी प्रदाप्ता को एक employer को क्या फाइदा होगा उनके workers को और क्या फाइदा होगा society as a whole को अगर हम scientific approach से management की theories को implement करें और अपना व्यापार आगे बढ़ें तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं benefits towards the employer और advantage towards the employer आपको यहां मैं यह भी बताना चाहूंगा कि हम लोगों ने आपको जो self-learning material भेजा है that is SLM या आप अपने शब्दों में उसको books कहते हैं जो भी बाते में आपको कर रहा हूँ यह सारी के सारी theories, approaches यह सब आपकी उन पुस्तकों में है आपको पढ़ना चाहिए यह जो SLM है यह गागर में सागर कीता रहे है आपको केवल इन पुस्तकों को इन SLM को पढ़ते जाना है और मिश्यत तोर पे आपकी knowledge बढ़ती जाएगी जब हम बात करते हैं scientific approach के advantages towards employer तो daily life में हम कुछ महतुपूर्ण benefits को, advantages को list कर सकते हैं मेने आपके लिए कुल 5 benefits यह निकाले हैं 1. scientific management is the effective combination of the most suitable factors of production it makes possible for the management to ensure greater efficiency through standardization, simplification and scientific task planning ultimately this results in the reduction of cost because the reduction of cost to maintain the quality these two factors are most important factor to sustain your business sustain your organization in this competitive world 2. under it there is effective planning and control of work as regards how, where and when it is to be done this helps in setting of the production targets with utmost confidence 3. scientific and factual study and investigation of different methods and techniques offer the most appropriate and simplified process 4. scientific management makes it possible for the business to reach out of areas far and wide due to better quality and lower price of the goods produced it leads to increase profits and growth whenever you want to increase your profits your growth, your market share you have heavily deployed the scientific approach and the last one is it becomes possible under scientific management to have complete mental revolution once again I am repeating the word mental revolution on the part of both management and workers this leads to greater harmony in the enterprise and thus conflict-free atmosphere prevails within the organization and out of the organization both so that the hassle-free environment is established within the organization so these are the five very important advantages towards the employer now comes on advantages towards the workers workers are taking following advantages from their employers by implement management science in their day-to-day working in the organization I have listed once again five advantages towards the workers let's try one by one number one under scientific management there is a great emphasis on improving the actual working conditions such as proper ventilation lightning space etc this enables workers to more hours of work smoothly peacefully in a conducive environment number two as productivity is increased under scientific management the workers get more wages which increase their standard of living and mental satisfaction workers are provided free training to make them more efficient in the real situations of the job and business number four everyone is offered the job for which he is most suitable the psychological testing about the interest and aptitude of the employees result in an interest in the job and the last very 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 important thing under scientific management ale differential peace work system जब हम टेलर द्वारा दिया गया scientific management पढ़ रहे थे वहाँ ये शब्द आया था Differential Peace Work System तो टेलर नहीं जो हम this scientific management दिया था वो कहीं न कहीं इस scientific approach का आधार था और इसी लिए ये important point ये advantage towards the workers को यहां लिस्स किया गया है Under scientific management, differential peace work system of wage payment is adopted. According to this system, the wage is determined by the individual performance and on the position which a worker occupies. उतना ही पैसा मिलेगा जितनी आपकी परफॉर्जन्स होगी. Government system में क्या है? What is the main difference between the government and private system? Government system में आप 10 बजे आए? 5 बजे तक आपकी जॉब रही. जो आपका इस salary तै हुई है, वो आपको मिलेगी ही मिलेगी. आप काम करें, अनित्हाना करें. लेकिन प्राइविट सिस्थम में क्या है? प्राइविट सिस्थम में आपको कोटा दिया जाता है. आपको objectives दिये जाते हैं, targets दिये जाते हैं. अगर उतना हिस्सा काम का पूरा नहीं हुआ, तो आपको निर्धारित salary नहीं मिलती है. So, thus wages under the system are positively correlated with the efficiency. यह point हमें बताता है, यह scientific approach हमें बताती है, कि अगर हम differential peace work system, wage payment में डॉक्ट करते हैं, तो उससे जो सबसे बड़ा फाइदा होता है, वो यह होता है, कि wages correlated होती है, workers की efficiency से. जिनकी efficiency अच्छी होती है, उनकी wages अच्छे होते हैं, measurement अच्छा होता है. जिनकी efficiency खराब होती है, उनकी wages घटती जाती है, और उनको organization एक समय आने पर उनसे हाथ जोड़ लेता है, नमशकार कर लेता है, कि अब आपकी efficiency हमारे organization लाइक नहीं है, आप जा सकते हैं. So, these are the five very important points towards the workers. Now, the last advantages or essentials or importance towards the society. Management अच्छे में साइंस अपरोच की. Society as a whole benefits by the use of management science in the business organization in various ways. Now, let's try to understand on four points so that you can get the clear idea how the society is benefited by the scientific approach in management. 1. Scientific Management Leads to Economic Prosperity Production is done at minimum cost, standard of living is raised on account of higher wages, and economically and efficient use of social resources, etc. Make the Society Prosperous. In this first point, you have seen that if we do a scientific approach, then the most advantage of society is the biggest benefit of the economic prosperity. आती है, कैसे आती है, प्रोड़क्शन की कॉस्स कम होती है, क्वालिटी के स्टेंडर्ड बढ़ जाते हैं, वेजिस डिरेक्टली रिलेटेड हो जाते हैं, इफिशेंसी से. वेजिस मिलेगे ऊशेशेटी के जो गुरुप जो सदस से अच्छी एफिशेंसिस से काम करेंगे, उनको जय्यदा वेजिस मिलेगे, उनका लिविविग स्टेंडर बढ़ेगा, So, society as a whole, living standard improve होगा, जो काम नहीं करेंगे, उनका living standard अच्छा नहीं होगा. So, the scientific approach, the advantage toward the society as a whole make the society prosperous. Number two, it aims at providing maximum satisfaction to both industry list as well as employees. This leads to a tension-free relationship between the maalik and mazdoor, paisa lagane waala aur kaam karne waala, and this cause as industrial harmony. The most important thing is that scientific approach, I want to give you a small approach. Today, you will have heard that the attendance is from the machine. The first time the attendance was in the register. It is at 10 o'clock, at 11 o'clock, it is also put on the maalik. The maalik says that you are late, mazdoor says that we are at the right time. The maalik has been able to do both. Or the maalik has been put on the maalik, the maalik has been put on the maalik. Ultimately, it is because it is a problem. Whenever we need 8 hours, we produce 7 hours, we can deliver it with the maalik hans and the maas тоже. But I must be aware of science through science from all process. Today, it needs to be through the national Sit Ribas. Then you will have to take time and leave the maalik in the machine. panes and LUANG in the restaurant in the must. It's not even time to be using the maalik already. अब आप इस science से, इस machine से, इस method से जूट नहीं बोल सकते हैं, क्यों? क्योंकि वो real time recording है आपकी, आप सुम्हें जानते हैं कि आपने क्या किया है, तो इससे क्या है, इससे मालिक मजदूर में, जिसने business लगाया है, या जो नियोकता है और जो कर्मचारी है, उसके बीच में सामने है, जो आप लेटाए हैं तो आपका पैसा कटेगा, आप सही समय पे आएं तो बड़ी अच्छी बात है, इससे काम करवाने वाले में और काम करने वाले में कभी कोई stress जैसे संबंध नहीं पनपने पाते हैं, सदेव एक harmony बने रहती हैं, ये सबसे बड़ा एक उधार हैं में स सुलिइध प्रवच का त that is, because of increased production, goods are easily available at fair price to the people, because the competitors are also producing the same product on same cost in the society. So because competition are increasing, we have to stick, we have to be careful about the cost and the quality and availability of the product in that particular market. Thus, management science is being increasingly used in arriving at management decisions. Besides, the modern development towards the use of quantitative techniques and mathematics is an aid to managerial decision making. The advent of the computer as a management tool has given great inputs to the use of such quantitative management methods. अगर आप इसको समप करना चाहें, तो आप ये कह सकते हैं कि कम्प्यूटर के आने के बाद से मैनेजमेंट को साइंस के रास्ते पे चलानी पे बहुत सुविधा हुई है. और संभाता इसी लिए कम्प्यूटर्स का अप्लिकेशन का विरोध होता आया था कि कम्प्यूटर्स जो कमाल कर सकते हैं, वो मानव नहीं कर सकते हैं. और आज मानो का जो efficiency बढ़ने का काम है, मानो संसाधन का, जो production को increase करने का काम है, cost को reduction करने का काम है, वो बहुत ही बेत्रीन धंग से in computers के द्वारा किया जा रहा है। और अब एक कदम और आगे जाके हम देखते हैं कि आज artificial intelligence आगया है। अगर science, management इसे science की बात करें, तो जहां सिधानत आये थे, जहां टूल, टेक्निक साइन्ग थी, वहां computer ने processing speed को तेजी से बढ़ है। और आज हम artificial intelligence की बात करने लोगे। यह एक नई प्रकार की क्रामती है, management as a science में, जिसके बहुत-बहुत बहुत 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 परिणाम मिलने की उमीद है। क्योंकि यह अभी first phase है artificial intelligence का भारती अव्यापारिक परिदश में, इसलिए इसके उप्योगों को समझा जा रहा है, किया जा रहा है, लेकिन अभी बड़े पैमाने पे नहीं है, अभी बहुत कम छेत्रों में इसका उप्योग है, लेकिन जहां भी किया जा रहा है, इसके पर इस step में अगर हम बढ़ें, important approaches to management में तब आता है operation research या mathematical approach, थोड़ी सी बात आज हम करते हैं, operation research के बारे में आप लोगों से, क्या है ये, operation research है क्या, इसको हम लोग OR बोलते हैं या mathematical approach भी इसको बोलते हैं, in recent years, the scope of intuitive judgment in decision making is gradually being curtailed, and a greater emphasis has been put on quantitative approach involving the use of mathematics and statistics, this quantitative approach to decision making is referred to as operations research, आप लोग जब अभी आगे के semester में जाएंगे, तो एक अलग से ही पूरा subject दिया हुआ है, operation research का, जिसमें बहुत सारी techniques दी हुई हैं, और आपको solve, unsolved examples, जो आपकी पुस्तक में दिये हैं, SLM में दिये हैं, उनके माद्यम से जब आप problems को solve करेंगे, तब आपको लगेगा, ये operation research तो एक अलग प्रकार का जादू है, इससे क्या बहतरी परिणाम मिल सकते हैं, production cost को हम कैसे घटा सकते हैं, कैसे हम quality को बढ़ा सकते हैं, कैसे हम economic prosperity ला सकते हैं, और जो सबसे बड़ी बात है, वो ये है कि competition जिससे साबसे बढ़ रहा है, वहां हमें man, machine, material, money का efficient use करना है, efficient use इसलिए करना है, कि हमारी cause कम रहें, हमारी quality सर्वुत्तम रहें, availability of product हमारी सबसे पहले हो, diversity in product हमारी सबसे बहतरीन हो, और मानव संसाधन का हम सबसे बहतरीन इस्तिमाल करें, जिससे की हमारा जो working environment है, वो stress free रहें, हमारा worker satisfied रहें, faithful रहें, और बार बार हमारा workers हमें छोड़ के ना जाए, एक सबसे बड़ी problem यह है, कि हम workers को एक साल, दो साल, तीन साल अपने organization में रखते हैं, और वो काम सीख के आगे चला जाता है, हमें फिर से नया रखना पर आता है, तो हमें यह भी धियान रखना है आज के दिन में, कि हम कैसे overall cost को कम कर सकें, workers efficiency को बढ़ा सकें, और quality को सर्वत्तम बना सकें, इसकी आग के लेकि लेक्शर के करेंगे